Good afternoon everyone, welcome to civil services study. Practice set number eight two eighty four है, UPPCS के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश बाल्टिक सागर के साथ सीमा साझी करते हैं? पहले भी हमने चर्चा की है इस पर। बाल्टिक सागर रूस और यूक्रेन के बीच लगभग एक साल से विवाद चल रहा है, तो क्या ये दोनों के दोनों देश बाल्टिक सागर के साथ अपनी तटीय सीमा साझा करते हैं? नहीं, केवल एक करता है, रूस करता है, यूक्रेन नहीं करता। तो एलिमिनेट कर दो, जहाँ जहाँ यूक्रेन है वो नहीं होगा। जर्मनी करता है, डेनमार्क करता है, रूस करता है, तो एक दो चार वाला ऑप्शन सही हो गया, सी। ठीक है, तो बाल्टिक सागर उत्तरी यूरोप का एक सागर है जो लगभग सभी ओर से ज़मीन से घिरा हुआ है। इसके उत्तर में स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप स्वीडन है, उत्तर पश्चिम पूरब में फिनलैंड है, पूरब में एस्टोनिया, रूस, लिथुआनिया, लातविया, पश्चिम में नॉर्वे, दक्षिण में जो है पोलैंड है और दक्षिण पश्चिम में डेनमार्क और जर्मनी है। ठीक है, तो यह है बाल्टिक सागर। बाल्टिक सागर ये पोलैंड है, लिथुआनिया है, लातविया है, एस्टोनिया है, रूसिया है, फिनलैंड, स्वीडन है, नॉर्वे है, क्योंकि यहाँ तक जा रहा है ना ये, और ये डेनमार्क भी आ गया और ये जर्मनी भी आ गया, यूक्रेन नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन से अर्ध न्यायिक निकाय हैं? वित्त आयोग, राष्ट्रीय हरित अधिकरण, लोक अदालतें। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर क्वेश्चन आप करना है, तीन में से कौन कौन? वित्त आयोग के बारे में तो अधिक अभी दो तीन दिन पहले ही प्रश्न बनाया था। अर्ध न्यायिक शक्तियां हैं इसके पास, तो ये है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण भी है, ठीक है। एनजीटी ने अभी जो है केरल पर दस करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है, ठीक है। जो दो आर्द्र भूमियां हैं उनको संरक्षित नहीं कर पाई केरल सरकार। लोक अदालतों के पास भी अर्धन्यायिक शक्तियां हैं, ठीक है। तो एक दो तीन इसका आंसर हो जाएगा डी। देखिए अभी एक टेस्ट में जो है ये प्रश्न था कि केरल सरकार के ऊपर जो है एनजीटी ने दस करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया, दस हज़ार करोड़ नहीं है वो दस करोड़ ही है, ठीक है। डी है इसका आंसर। तो एक अर्धन्यायिक निकाय एक न्यायालय या विधायिका के अलावा सरकार का अंग है जो निजी पार्टियों के अधिकारों को निर्णय या नियम के माध्यम से प्रभावित करता है। अर्धन्यायिक निकाय न्यायपालिका के विशिष्ट मामलों को निपटाने में भागीदार बनकर न्यायपालिका के कार्यभार को साझा करने करके जो है अपना योगदान देते हैं। और भारत में अर्धन्यायिक निकायों के अगर कुछ उदाहरणों को हम देखें तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, केंद्रीय सूचना आयोग यानी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, लोक अदालतें हैं, वित्त आयोग है, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग है और आयकर अपीलीय न्यायाधिकरण है। सबके सबके नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। भारत में एल जी बी टी क्यू अधिकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। L G B T lesbian, gay, bisexual, transgender, Q for queer, ठीक है, देखिए समलैंगिक विवाह को भारत में कानूनी मान्यता प्राप्त है। नहीं, समलैंगिक विवाह को भारत में कानूनी मान्यता अभी तक मिलना बाकी है, अभी प्राप्त नहीं है। और 2018 से पहले तक तो समलैंगिकता अपराध था भारत में। 2018 में जो है सुप्रीम कोर्ट ने इसको अपराध की श्रेणी से हटा दिया। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने भारतीय दंड संहिता की धारा 377 को असंवैधानिक घोषित कर दिया है। ये ठीक है। जीवन साथी चुने जाने का अधिकार अनुच्छेद 21 के तहत एक फंडामेंटल राइट्स है, एक मौलिक अधिकार है। अभी यूपीएससी दो तीन साल पहले तो प्रश्न किया था ये तीसरा वाला, तो दूसरा तीसरा सही है, पहला वाला गलत है। तो जहाँ जहाँ एक है उसको हटा दीजिए, केवल दो और तीन इसका आंसर हो जाएगा अभी। देखिए नवतेज सिंह जौहर बनाम भारत संघ मामला 2018 वाला, उस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने आईपीसी की धारा 377 के तहत समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया, लेकिन भारत में समलैंगिक विवाह को कानूनी दर्जा अभी तक नहीं मिला है, मिलना बाकी है, इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत है। नवतेज सिंह जौहर बनाम भारत संघ मामला 2018, इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने आईपीसी की धारा 377 को इस हद तक खत्म कर दिया कि यह समलैंगिकता को अपराध मानती है। यह भी कहा कि यौन अभिविन्यास और लिंग के आधार पर कानून में भेदभाव नहीं किया जा सकता। तो दूसरा वाला करेक्ट है। इसके अलावा लता सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार, सफीन बनाम अशोकन और शक्ति वाहिनी बनाम भारत संघ के मामले मामलों जैसे विभिन्न निर्णयों में यह माना गया कि जीवन साथी चुनना अनुच्छेद 21 के तहत एक मौलिक अधिकार है। तो तीसरा करेक्ट है। देखिए समलैंगिकता, समलैंगिकों को आम बोलचाल की भाषा में एलजीबीटी यानी लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल और ट्रांसजेंडर कहते हैं। ठीक है, वहीं कहीं और दूसरे वर्गों को जोड़कर इसे क्वीयर समुदाय का नाम दिया गया है, इसलिए एलजीबीटी क्यू भी कहा जाता है इसको। क्वेश्चन नंबर चौथा है, निम्नलिखित में से कौन उन देशों में से एक है जो वर्ष 2023 तक, वर्ष 2022 तक संसद में कम से कम 50% महिला प्रतिनिधित्व का दावा कर सकता है? ठीक है, वर्ष 2022 तक उस देश की पार्लियामेंट में 50% महिला प्रतिनिधित्व है। ये भारत तो है नहीं, चाइना भी नहीं है, अमेरिका भी नहीं है, ये है New Zealand. Option number D है इसका आंसर। तो न्यूजीलैंड दुनिया के उन देशों में से एक है जो वर्ष 2022 तक संसद में कम से कम 50% महिला प्रतिनिधित्व का दावा कर सकता है। भारत की बात करें तो भारत में आज़ादी के पिछले 75 वर्षों में लोकसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व 10% तक भी नहीं बढ़ा है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, सिक्कों को डिजाइन करने और ढालने का अधिकार किसके पास है? केवल सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, केवल वित्त मंत्रालय के पास, भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्र सरकार दोनों, केवल भारतीय रिजर्व बैंक के पास। सिक्कों को ढालने, सिक्कों को डिजाइन करने और ढालने का जो अधिकार है, सिक्कों की बात हो रही है, देखिए करेंसी नोटों की नहीं, सिक्कों की, तो केवल केंद्र सरकार के पास है। अगर यही करेंसी नोट के डिजाइन और ढाल होंगे, ढलान होंगे, ढालने होंगे तो सी आंसर हो जाएगा, मतलब आरबीआई के पास भी है और केंद्र सरकार के।
तो सिक्का अधिनियम 2011 केवल केंद्र सरकार को विभिन्न मूल्य वर्ग के सिक्कों को डिज़ाइन करने और ढालने की शक्ति देता है, केवल सेंट्रल गवर्नमेंट को। बाकी भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्र सरकार बैंक नोटों के डिज़ाइन और स्वरूप में बदलाव का फैसला करते हैं। तो करेंसी नोटों की बात करें तो आरबीआई भी है और केंद्र सरकार भी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत में उत्पादित कॉफ़ी की किस्मों को पहचानिए। टिटिकाका और ओंटारियो, अरेबिका रोबस्टा, होंगो, मेकांग, लाल सिंधी और जर्सी। देखिए टिटिकाका और ओंटारियो ये तो झीलें हैं, ठीक है, ये तो होगा नहीं। हुआंगो और मेकांग ये नदियां हैं, ठीक है। हुआंगो नदी को चीन का शोक कहा जाता है। मेकांग रिवर किन किन देशों से होकर गुजरती है, इंपॉर्टेंट अभी प्रश्न बनाया था दो तीन दिन पहले। लाल सिंधी और जर्सी ये गाय की हैं, तो अरेबिका और रोबस्टा भी हो गया इसका आंसर। तो भारत में उत्पादित कॉफ़ी के प्रकार अरेबिका और रोबस्टा। ये जो अरेबिका है, अरेबिका का बाजार उच्च मूल्य, अरेबिका का जो बाजार मूल्य है वो उच्च होता है, जबकि रोबस्टा की कुल उत्पादन में जो है बहत्तर प्रतिशत की हिस्सेदारी है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का प्रमुख उद्योग नहीं है? आठ प्रमुख उद्योग हैं भारत के। कोयला है, बिजली है, सीमेंट है, फार्मास्यूटिकल नहीं है, फार्मास्यूटिकल्स। तो भारत के आठ प्रमुख उद्योग क्षेत्र हैं जो देश के औद्योगिक उत्पादन की नींव बनाते हैं। कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, स्टील, सीमेंट और बिजली। ये देश के समग्र आर्थिक विकास, रोजगार के अवसर उत्पन्न करने और देश की जीडीपी में योगदान के लिए महत्वपूर्ण है। फार्मास्यूटिकल्स आठ प्रमुख उद्योगों का हिस्सा नहीं है, तो डी आंसर। कंपनी अधिनियम 2013 से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर। यह कंपनी के निर्गमन, निगमन, उत्तरदायित्व, निवेशकों और विघटन को नियंत्रित करता है, ठीक है, कंपनी अधिनियम 2013। और इस अधिनियम में वन पर्सन कंपनी नामक एक नया शब्द शामिल किया गया है, वन पर्सन कंपनी। ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट ही है इसका आंसर। तो कंपनी अधिनियम 2013 ये कंपनी के निगमन, उत्तरदायित्व, निवेशकों, निदेशकों और विघटन को नियंत्रित करता है, तो पहला करेक्ट है। और इसे उनतीस अध्यायों में विभाजित किया गया है, जिसमें पूर्व कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के छः सौ अड़सठ धाराओं की तुलना में चार सौ सत्तर धाराएं एवं सात अनुसूचियां शामिल हैं। देखिए इस अधिनियम में वन पर्सन कंपनी नामक एक नया शब्द शामिल किया गया, तो दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यानी पश्चिमी विक्षोभ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। यह भूमध्य सागरीय क्षेत्र में उत्पन्न होने वाले चक्रवाती तूफानों की एक श्रृंखला है। यह हिमपात का प्राथमिक स्रोत है जो शीत ऋतु के दौरान हिमालय के ग्लेशियरों में वृद्धि करता है। पश्चिमी विक्षोभ की अनुपस्थिति के कारण उत्तर भारतीय मैदानी इलाकों में दिसंबर 2022 में भीषण शीतलहर और ठंडे दिनों का अनुभव होता है।
बिल्कुल ये करेक्ट है तीनों के तीनों स्टेटमेंट, ठीक है, क्योंकि इस बार वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जो है ना दिसंबर में ना जनवरी में बारिश पड़ी, क्या नहीं पड़ी, मार्च में पड़ी और अब पड़ रही है, ठीक है, और अभी तक की वर्षा ये सब पश्चिमी विक्षोभ का कारण ही है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। तो तीनों के तीनों करेक्ट हैं और डी है इसका आंसर। तो पश्चिमी विक्षोभ चक्रवाती तूफानों की एक श्रृंखला है जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र में उत्पन्न होते हैं और ये 9000 किलोमीटर से अधिक की दूरी तय करके भारत में पहुंचते हैं। यह उत्तर पश्चिमी भारत में शीत ऋतु में वर्षा के लिए उत्तरदायी है, तो पहला वाला करेक्ट है। पश्चिमी विक्षोभ भूमध्य सागर, काला सागर और कैस्पियन सागर से आर्द्रता एकत्र करता है और पश्चिमी हिमालय पर्वत से टकराने से पहले ईरान और अफगानिस्तान के ऊपर से गुजरता है, ठीक है। देखिए तूफान प्रणाली जो है पूरे वर्ष में मौजूद रहती, मौजूद होती है और वे मुख्य रूप से दिसंबर और अप्रैल के बीच भारत को प्रभावित करते हैं, जैसा कि किया। उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ जेट स्ट्रीम का प्रक्षेप वक्र शीत ऋतु के दौरान, शीत ऋतु के महीनों के दौरान जो है हिमालय क्षेत्र में स्थानांतरित हो जाता है और जेट स्ट्रीम हिमालय के ऊपर से पूरे वर्ष तिब्बत के पठार और चीन की ओर प्रवाहित होती है। इसका प्रक्षेप वक्र सूर्य की स्थिति से प्रभावित होता है। पश्चिमी विक्षोभ यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हिमपात का प्राथमिक स्रोत है जो शीत ऋतु के दौरान हिमालय के ग्लेशियरों में वृद्धि करता है। तो दूसरा वाला करेक्ट है। देखिए ये जो ग्लेशियर हैं वो गंगा, सिंधु और यमुना जैसी प्रमुख हिमालयी नदियों के साथ साथ असंख्य पर्वतीय झरनों और नदियों का पोषण करते हैं। पश्चिमी विक्षोभ की अनुपस्थिति के कारण उत्तर भारतीय मैदानी इलाकों में दिसंबर 2022 और अधिकांश जनवरी 2023, जनवरी 2023 में हिमालय से बहने वाली ठंडी उत्तरी हवाओं के कारण शीतलहर और ठंडे दिनों का अनुभव किया गया, ठीक है, इस बार तो तीसरा वाला करेक्ट है। दसवां प्रश्न है, nuclear non proliferation treaty NPT यानी परमाणु अप्रसार संधि कब लागू हुई? क्या भारत इसका मेंबर है? नहीं है। वर्ष 1970 में, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो परमाणु अप्रसार संधि यानी न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रिटी, देखिए एनपीटी एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका उद्देश्य है परमाणु हथियारों और हथियार प्रौद्योगिकी के प्रसार को रोकना, परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग को बढ़ावा देना तथा निशस्त्रीकरण के लक्ष्य को आगे बढ़ाना। इस संधि पर वर्ष 1968 में हस्ताक्षर किए गए। यह संधि 1970 में लागू हुई और यही अपना आंसर है। और वर्तमान में इसके एक सौ इक्यानवे देश जो हैं सदस्य हैं। भारत इसका मेंबर नहीं है और अतीत में जो है भारत अपने परमाणु हथियार कार्यक्रम के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रावधानों का सामना कर चुका है।
ग्यारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य उड़े देश का आम नागरिक यानी उड़ान योजना का हिस्सा नहीं है? इनमें से कौन सा नहीं है? देखिए, उड़ान योजना है क्षेत्रीय कनेक्टिविटी के लिए, तो अंतर्राष्ट्रीय कनेक्टिविटी को किफ़ायती बनाना इसमें नहीं है। विमानन क्षेत्र में रोजगार के अवसर सृजित करना है, विमानन क्षेत्र में निजी निवेश को बढ़ावा देना है और अविकसित क्षेत्रों में आर्थिक गतिविधि को बढ़ावा देना भी है। तो उड़े देश का आम नागरिक 2016 की योजना है, ये सीधे सीधे याद रखिएगा, ये पूछी जाती है ये कब की है, ठीक है। UPPCS में क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना है, ये रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है, तो अंतर्राष्ट्रीय वाला गलत है वैसे ही। और इसे राष्ट्रीय नागर विमानन नीति 2016 की समीक्षा के आधार पर तैयार किया गया और यह 10 वर्षों की अवधि के लिए लागू रखने की योजना थी। बारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से मानदंड किसी भी राज्य को विशेष श्रेणी का दर्जा प्रदान करते हैं? चार हैं ये। देखिए, वो राज्य जो है पहाड़ी इलाका होना चाहिए उसमें, और पड़ोसी देशों के साथ सीमाओं पर सामरिक स्थिति होनी चाहिए, आर्थिक और बुनियादी ढांचा संबंधी पिछड़ापन होना चाहिए, राज्य के वित्त की अव्यवहार्य प्रकृति होनी चाहिए। सारे ही हैं ये। डी है इसका आंसर। तो विशेष श्रेणी का दर्जा केंद्र सरकार के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। इसका उद्देश्य जो है भौगोलिक और सामरिक आर्थिक सीमितताओं वाले राज्यों के विकास में सहायता करना है, ठीक है। पहली बार 1969 में जम्मू कश्मीर, असम और नागालैंड को दर्जा मिला था, तीनों को एक साथ, ठीक है। मानदंड इसके लिए कौन कौन से? पहाड़ी इलाका होना चाहिए, जनसंख्या घनत्व जो है वो कम हो या उसमें उस राज्य में जनजातीय जनसंख्या का बड़ा हिस्सा हो, और पड़ोसी देशों के साथ सीमाओं पर सामरिक स्थिति हो, आर्थिक और आधारभूत संरचना के संदर्भ में पिछड़ापन हो और राज्य के वित्त की अव्यवहार्य प्रकृति हो। नोटाम के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। क्या है नोटाम? क्या कोई मेलवेयर है? क्या कोई कृत्रिम बुद्धिमत्ता प्रणाली है जो मानव व्यवहार की नकल करती है? या ग्रामीण क्षेत्रों में मतदान को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार का अभियान है? या विमान के पायलटों को संभावित खतरों से आगाह करने के लिए जानकारी प्रदान करने हेतु विमानन प्राधिकरण द्वारा जारी की गई अधिसूचना क्या है? इसका आंसर है डी, ठीक है, नोटाम। तो देखिए, भारत में नोटाम या नोटिस टू एयरमैन दूरसंचार के माध्यम से प्रेषित नोटिस है, जिसमें किसी वैमानिक की सुविधा, सेवा प्रक्रिया या खतरों की स्थिति या परिवर्तन से संबंधित जानकारी होती है, जिसका समय पर ज्ञान उड़ान संचालन से संबंधित कर्मियों के लिए आवश्यक है। फॉर फॉर एग्जांपल, हाल ही में जो है अमेरिका में कंप्यूटर सिस्टम में बड़ी गड़बड़ी के कारण हजारों उड़ानें रद्द कर दी गईं। यह कार्यवाही नोटिस टू एयरमैन यानी नोटाम नामक एक प्रमुख पायलट अधिसूचना प्रणाली की विफलता के कारण की गई।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारतीय प्रधान, प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, एक राष्ट्र एक उर्वरक योजना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन नोडल प्राधिकरण है इनमें से? कौन है? आयुष मंत्रालय, कृषि मंत्रालय, नीति आयोग है भाई, मंत्रालय थोड़ी है। लेकिन आंसर सी है इसका, रसायन और उर्वरक मंत्रालय। तो रसायन और उर्वरक मंत्रालय ने प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, एक राष्ट्र एक उर्वरक योजना की योजना शुरू की है और इस पहल का उद्देश्य है भारत के सामान्य ब्रांड नाम के तहत देश में उर्वरकों की बिक्री को बढ़ावा देना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाइए। हाल ही में खबरों में रहे ई सुधार संबंधित हैं किससे? ई ए एस ई सुधार संबंधित हैं किससे संबंधित हैं? भारतीय बैंक संघ के तहत बैंकिंग क्षेत्र में सुधार, ऑप्शन नंबर ए। तो ई सुधारों को वर्ष 2018 में भारतीय बैंक संघ यानी आई बी ए के तहत शुरू किया गया, तो ए करेक्ट है। नवीनतम ई सुधार ईज नेक्स्ट में जो है दो प्रमुख पहले शामिल हैं, ठीक है, एक ये वाली और एक ये वाली, उतने याद रखिए आप। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। अधिकतर प्रश्न इकोनॉमिक्स के हैं इस टेस्ट में। भारत के व्यापार घाटे में वृद्धि का परिणाम निम्नलिखित में से क्या हो सकता है बताइए। यदि भारत के व्यापार घाटे में वृद्धि हो रही है तो परिणाम क्या हो सकता है? क्या रुपए का अवमूल्यन होगा या रुपए की अभिमूल्यन होगा, जीडीपी में वृद्धि होगी या अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि होगी, क्या होगा? भारत के व्यापार घाटे में वृद्धि हो रही है तो उसका परिणाम होगा रुपए का अवमूल्यन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी अवमूल्यन यानी डीवैल्यूएशन ऑफ रुपीज़। तो जब व्यापार घाटा बढ़ता है तो इसका मतलब है कि निर्यात की तुलना में देश में आयात बढ़ रहा है, ठीक है, यानी भारत की जो वस्तुएं हैं वो बाहर नहीं जा रही, बाहर की हमें मंगानी पड़ रही हैं, ठीक है। आयात में वृद्धि डॉलर की मांग में वृद्धि का कारण बनती है, जिसके परिणाम स्वरूप भारतीय मुद्रा के मूल्य वर्ग में गिरावट आती है और व्यापार घाटा बढ़ने से भारतीय अर्थव्यवस्था के पास, भारतीय अर्थव्यवस्था से जो है पैसा बाहर जा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। दो स्टेटमेंट है। पूंजी उत्पादन अनुपात के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पूंजी उत्पादन अनुपात शासन, श्रम की गुणवत्ता, प्रौद्योगिकी आदि पर निर्भर करता है। पूंजी उत्पादन अनुपात में कमी के साथ आर्थिक वृद्धि, आर्थिक उत्पादन बढ़ता है, ठीक है, तो उल्टा हो गया, पूंजी उत्पादन अनुपात में कमी के साथ आर्थिक उत्पादन बढ़ता है। बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। ऐसे प्रश्न मिल जाते हैं एग्जाम में जो अधिकतर दोनों ही सही हो जाता है उनका, ठीक है।
तो पूंजी उत्पादन अनुपात पूंजी की उत्पादकता का प्रतिनिधित्व करता है। पूंजी उत्पादन अनुपात उत्पादन की एक इकाई का उत्पादन करने के लिए आवश्यक पूंजी की मात्रा है। यदि पूंजी या उत्पादन अनुपात घट रहा है तो इसका अर्थ है कि कम पूंजी से अधिक उत्पादन हो रहा है। यदि पूंजी अधिक उत्पादित होती जा रही है तो आर्थिक उत्पादन में वृद्धि होगी। तो दूसरा करेक्ट है। पहला भी करेक्ट है। पूंजी की उत्पादकता कई कारकों पर निर्भर करती है, जैसे शासन, श्रम की गुणवत्ता, जो फिर से शिक्षा और कौशल विकास के स्तर और प्रौद्योगिकी आदि पर निर्भर करती है। तो पहला भी करेक्ट है। ये इसका एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। यदि कोई देश मंदी का सामना कर रहा है तो निम्नलिखित में से कौन सी घटनाएँ देखने को मिल सकती हैं? वास्तविक जीडीपी में कमी, नाममात्र जीडीपी में कमी, जीडीपी की विकास दर में कमी, उपरोक्त सभी। देखिए, यदि कोई देश मंदी का सामना करना पड़ा, यदि कोई देश मंदी का सामना कर रहा है तो निम्नलिखित में से जो घटना देखने को मिलेगी, वास्तविक जीडीपी में कमी। देखिए, जब वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद घटता है या वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद में परिवर्तन नकारात्मक होता है तो मंदी की स्थिति जो है होती है। यदि कीमतों में कमी के कारण नाममात्र सकल घरेलू उत्पाद घटता है तो वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि हो सकती है। विकास दर घट रही है तो जीडीपी बढ़ सकता है, ठीक है, बढ़ सकता है, सकती है, ठीक है। तो पहला करेक्ट हो गया। देखिए, नॉमिनल जीडीपी यानी नाममात्र जीडीपी में कमी जो है आवश्यक रूप से मंदी का संकेत नहीं दे सकती, क्योंकि इसमें मुद्रास्फीति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा शामिल है। इस प्रकार मुद्रास्फीति में कमी से सकल घरेलू उत्पाद में गिरावट आ सकती है, भले ही वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद बढ़ रहा हो। सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर में कमी का मतलब जरूरी नहीं कि सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि घट रही है। तो ये करेक्ट है फिलहाल। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए और इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, और पहली लाइन ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसकी। यह मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के बीच संबंध को दर्शाता है। आगे मत पढ़िए कुछ, इस लाइन से ही कई बार प्रश्न बनाया। यह इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट के बीच संबंध को दर्शाता है, ठीक है। और सीधे शब्दों में कहा जाए तो किसी अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी जितनी कम होगी, मुद्रास्फीति की दर उतनी अधिक होगी। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ऊपर वर्णित विवरण को सही ढंग से परिभाषित करता है? कई बार प्रश्न इसी लाइन से बनाया, इसी लाइन से। मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के बीच संबंध को दर्शाता है फिलिप वक्र। वक्र को इंग्लिश में कर्व बोलते हैं। सबसे ज़्यादा प्रश्न फिलिप से बने और लॉरेंस से बने। एक प्रश्न पूछता है आय में असमानता के कारण, ठीक है, वो लाइन जो है अगर आ जाए एग्जाम में तो लॉरेंज वक्र लगा देना उसमें, ठीक है।
तो फिलिप वक्र की बात करें तो फिलिप वक्र जो है मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के बीच संबंध दर्शाता है। मुद्रास्फीति में वृद्धि से बेरोजगारी को कम किया जा सकता है। यह अवधारणा ब्रिटिश अर्थव्यवस्था पर ब्रिटिश अर्थशास्त्री विलियम फिलिप्स द्वारा किए गए अध्ययन से विकसित हुई। फिलिप वक्र एक अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी की दर और मुद्रास्फीति के बीच एक व्युत्क्रम संबंध को दर्शाता है। यह नीति निर्माताओं के लिए दो बुराइयों, महँगाई और मुद्रास्फीति के बीच एक मेन्यू के रूप में काम कर सकता है। सीधे शब्दों में कहा जाए तो किसी अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी जितनी कम होगी, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट जितनी कम होगी, इन्फ्लेशन यानी मुद्रास्फीति की दर उतनी अधिक होगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए, बीसवां प्रश्न, अंतिम प्रश्न है ये। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द ग्लास फ्लिप्स, ग्लास क्लिप्स की सबसे अच्छी व्याख्या करता है? ग्लास क्लिप्स। पहला है ऐसी स्थिति जहाँ शेयर बाजार के मूल्य में अचानक और गंभीर गिरावट आती है। एक अदृश्य बाधा जो महिलाओं और अल्पसंख्यकों को कार्यस्थल पर आगे बढ़ने से रोकती है। ऐसी स्थिति जहाँ सरकार का जो राजस्व है वो आ कम रहा है और खर्चा अधिक हो रहा है, यानी ऐसी स्थिति जहाँ सरकार राजस्व को प्राप्त करने की तुलना में अधिक खर्च करती है। ऐसी स्थिति जहाँ सरकार राजस्व को प्राप्त करने की तुलना में अधिक खर्च करती है, खर्चा करती है। ऐसी स्थिति जहाँ महिलाओं या अल्पसंख्यक व्यक्तियों को संकट या पतन के समय नेतृत्व के पदों पर नियुक्त किया जाता है। ठीक है, ग्लास क्लिप्स। ग्लास क्लिप्स क्या है? ग्लास क्लिप्स है ऐसी स्थिति जहाँ महिलाओं या अल्पसंख्यक व्यक्तियों को संकट या पतन के समय नेतृत्व के पदों पर नियुक्त किया जाता है। तो ग्लास क्लिप्स एक ऐसी घटना को संदर्भित करता है जहाँ महिलाओं को संकट या अस्थिरता के समय नेतृत्व के पदों पर नियुक्त किया जाता है, जब विफलता का जोखिम अधिक होता है, ठीक है, जिससे उनके लिए अपने करियर में सफल होना और आगे बढ़ना अधिक कठिन हो जाता है। तो डी करेक्ट है। यह शब्द उन चुनौतियों पर भी लागू होता है जिनका सामना अल्पसंख्यकों या हाशियों पर रहने वाले समूहों को नेतृत्व की भूमिकाओं में पदोन्नत किए जाने पर होता है। देखिए, इकोनॉमिक्स के जो टर्म होते हैं वो हिंदी में क्लिष्ट पढ़ते हैं, ठीक है, इसलिए दो बार कम से कम उनको पढ़ना, अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो पॉज करके, बाकी प्रैक्टिस करते रहिएगा हर दिन, ठीक है। कल एग्ज़ाम है यूपीपीएससी का फोर्टीन को, तो कम से कम 115 प्लस तो करना ही है, डेढ़ सौ क्वेश्चन है जीएस पेपर वन में, ठीक है, और सी सेट में सौ प्रश्न है, जिनकी मैथ जो है बहुत ही अच्छी है तो पचास तक जा सकते हैं। बाकी उसके अलावा जो हिंदी से, रीजनिंग से, इंग्लिश से और कम्युनिकेशन वाले सवालों से पास होंगे तो वो कम से कम सत्तर तक या पैंसठ प्लस तक जाना, ठीक है।
और जीएस में जो आता है वो तो करना है, ठीक है। कुछ प्रश्न तो ऐसे ही होंगे जो वो ऐसे ही होंगे कि दे क्यों दिए ये, ठीक है, इतने आसान होंगे। और कुछ प्रश्न फिफ्टी फिफ्टी वाले होंगे तो उनको भी अटैम्प्ट करना है, कुछ सत्तर वाले होंगे उनको भी अटैम्प्ट करना है। जिनको हवा ही नहीं लग रही है उनको छोड़ दीजिएगा, क्योंकि वन थर्ड की माइनस मार्किंग है। उनको अटैम्प्ट करने की कोशिश ज़रूर करना जो एक दो या तीन स्टेटमेंट बनाकर दिए होते हैं, एलिमिनेशन मेथड लगाना उनमें। जो चार स्टेटमेंट में सीधे सीधे दे दिया है उसमें पता नहीं लग रहा किसी की सन पूछा है किसी योजना की, तो उसको छोड़ दीजिएगा क्योंकि पता ही नहीं है कि बी है सी है, या ए पता है डी पता है और बी या सी में से कन्फ्यूज़न है तो उस कन्फ्यूज़न वाले को भी करना पक्का, क्योंकि वहाँ भी संभावना जो है पचास पचास की है कम से कम। तो चलिए प्रैक्टिस करते रहिएगा हर दिन, धन्यवाद। इसकी Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर ये कौन सा टेस्ट था टू एट्टी फोर तक पहुँच सकते हैं।